नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Aman Prayas GK GS में। जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 20 जून। 20 जून से दोस्तों आपका ssc selection post phase 12 का एग्जाम था, जो कि फोर्थ शिफ्ट का भी एग्जाम समाप्त हो गया है। तो फोर्थ शिफ्ट में आपके जीके जीएस से 25 जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए थे। उन 25 में से अधिकतम जो रियल प्रश्न हो सकते थे वो प्राप्त हो गए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम उन सभी प्रश्नों को देखेंगे, साथ में उनसे जुड़े कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखते चलेंगे, जिनका भी आगे शिफ्टों में एग्जाम होना बाकी है, उनके लिए वीडियो है जो कि लाभदायक सिद्ध होने वाला है। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर आप नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन कॉल पर क्लिक कीजिएगा। PDF टेलीग्राम पे मिल जाएगा। इससे पहले दोस्तों ऑल शिफ्ट का वीडियो एक अपलोड हुआ है 45 मिनट का, उसको और इसको आप लोग अगर देख लेते हैं तो आने वाले शिफ्टों में जो भी एग्जाम होगा वहाँ से उसमें 50% जो क्वेश्चन है आपको इन्हीं दो वीडियो से देखने को मिलेगी, ऐसा मेरा मानना है और आप विश्वास रखिए। ठीक है, तो आप लोग 45 मिनट का वीडियो और जो अभी ये जो वीडियो होने वाला है जितना भी मिनट का हो उसको देख लीजिए और PDF को पढ़ लीजिए, बाकी और कुछ मत पढ़िए अभी के समय में। जो पढ़ना था आपको एग्जाम से पहले ही पढ़ना था। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। तो आज का जो पहला प्रश्न है फोर्थ शिफ्ट का हुआ है, why I am an atheist किसके द्वारा लिखा गया है? क्या मैं नास्तिक हूँ? ये जो पुस्तक है आपका भगत सिंह के द्वारा लिखा गया है, तो इसका राइट आंसर आपका भगत सिंह होगा। भगत सिंह के बारे में आप लोग को बेखूबी मालूम होगा। भगत सिंह ने 1930 में जब ये लाहौर जेल में थे तो इनके द्वारा ही यह पुस्तक वाई I am atheist लिखा गया था। ये भगत सिंह अपने धार्मिक मित्र को जवाब देता जवाब था जिसने जिन्होंने सोचा था कि भगत सिंह अपने घमंड के कारण नास्तिक बन गए थे। इसके अलावा यह लाला लाजपत राय के साप्ताहिक द इंग्लिश में उनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुआ था। भगत सिंह की बात करेंगे तो वह हिंदुस्तानी समाजवादी गणतंत्रवादी समाज के सदस्य थे। भगत सिंह को लाहौर षड्यंत्र मामले में केंद्रीय विधानसभा बम विस्फोट की घटना में दंडित किया गया था और उन्होंने मार्च 1926 में नौजवान भारत सभा की स्थापना भी की थी। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है कि नौजवान भारत सभा का स्थापना भगत सिंह ने कब किया था? 1926 में किया था। किसने किया था? तो भगत सिंह ने किया था। साथ में ये आपसे पूछा जाएगा कि भगत सिंह के द्वारा भगत सिंह के द्वारा जो बम फेंका गया था वो कब फेंका गया था? तो ये आपका उन्नीस सौ उन्नीस सौ तीस में फेंका गया था और 1931 में भगत सिंह और सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दिया गया था। किस मामले में? लाहौर षड्यंत्र मामले में सैंडर्स की हत्या के जुर्म में। ठीक है, वो गिरफ्तार हुए थे केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकने के जुर्म में, लेकिन इनको जो आपका फांसी दिया गया था वो आपका लाहौर षड्यंत्र सैंडर्स की हत्या के मामले में दिया गया था। ठीक है, तो इसमें लोग कंफ्यूज होते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बाकी बहुत से सारे ऐसे लोग हैं जो कि आपको 1000 पेज की PDF देकर यह बताना चाह रहे हैं कि जो भी क्वेश्चन आते हैं हमारे ही इस PDF से आता है। ठीक है, तो आपसे गुजारिश है कि आप लोग उन सभी षड्यंत्र में नहीं फंसना है, नहीं फंसना है। क्यों नहीं फंसना है? क्योंकि आपका जो क्वेश्चन जो भी आता है वो आपका पी वाई क्यू से रिलेटेड आता है। जो भी एग्जाम आपका ssc का कंडक्ट हो चुका होता है, ठीक है, अगर आप उन पाँच छः एग्जामों को अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं विथ एक्स्ट्रा फैक्ट्स, तो आपका प्रश्न आपको वहीं से देखने को मिलेगा, चाहे जो भी प्रश्न हो, चाहे ये प्रश्न हो या चाहे जो हम आगे आपको बताएंगे वो प्रश्न हो, कोई भी प्रश्न हो, सब आपका प्रश्न आपका पी वाई क्यू से आता है, ठीक है। तो इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है कि हम PDF बना दें और इस PDF से आपका प्रश्न लड़ जाए। कोई ज़रूरी नहीं है आपको एक हज़ार प्रश्न पढ़ने का, ठीक है। अगर आप पाँच छः एग्जामों का प्रश्न पढ़ लेते हैं जो आपकी हाल ही में जो एग्जाम कंडक्ट हुआ है, तो उससे भी आप लोग आसानी से 25 में से 20 से 22, 22 से 20 से 22 से 22 23 प्रश्न आसानी से सही कर सकते हैं। बस जो आपका current affairs का जो पोर्शन होगा वही अलग होगा और वो भी आप लोग जान रहे होंगे, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपको बता दें कि कंप्लीट ssc exam PDF notes है, जो कि जिसमें आपको ssc MTS दो तेईस का, ssc MTS दो बाईस का, ssc CGL दो हज़ार तेईस का, सीपीयू दो हज़ार तेईस का, सीएचएसएल दो हज़ार तेईस का, जीडी दो हज़ार बाईस का और भी एक दो एग्जामों का PDF होगा। उन सभी PDF को, उन सभी PDF को एकत्र कर दिया गया है। साथ में आपको यहाँ पर हर एक प्रश्न के साथ एक्स्ट्रा फैक्ट को लगाया गया है जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सारे पीआईक्यू तो आपको आंसर की के माध्यम से ऐसे भी मिल जाएंगे, लेकिन एक्स्ट्रा फैक्ट जो लगाया गया है उसी में समय खर्च हुआ है और उसी का आपसे नॉमिनल एक प्राइस लिया जाता है जो कि मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपये देना होता है, ठीक है। इस PDF को बाय करने के लिए आप दो WhatsApp नंबर दिया गया है, दोनों में से किसी एक पर आप संपर्क कर सकते हैं तो आपको ये PDF मिल जाएगा। आप मैसेज कीजिएगा complete ssc exam PDF notes, तब आपको आगे की जानकारी इस PDF से रिगार्डिंग दी जाएगी। और आपको बता दें कि अगर आप अलग-अलग एग्जामों का अलग-अलग खरीदना चाहते हैं, चाहे सिंगल सिंगल बाय करना चाहते हैं, तो आप W W dot aman prayas G K dot in पर भी खरीद सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी अगर चाहते हैं कि एक बार में खरीद लें और इसको पढ़ते रहें तो आप निन्यानवे रुपये में आप इसे दो WhatsApp नंबर है इसमें से किसी एक पर संपर्क करके PDF को बाय कर सकते हैं, ठीक है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य की बात करेंगे तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो दोस्तों हो जाएगा कुचिपुड़ी, ठीक है। कुचिपुड़ी दोस्तों आपका आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। इसका उत्पत्ति आधुनिक आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले के कुचिपुड़ी गांव में हुआ है। याद रखिएगा कुचिपुड़ी गांव का नाम है, उसी नाम पर आपका शास्त्रीय नृत्य का नाम दिया गया है। और जो कुचिपुड़ी गाँव है वो आपका कृष्णा जिला में है और कृष्णा जो जिला है वो आपका आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, आंध्र प्रदेश स्टेट में है, जिला में, सॉरी राज्य में है। इसकी परिकल्पना सतवीं शताब्दी में वैष्णव कवि सीतेंद्र योगी ने की थी। इसकी शुरुआत भगवान गणेश के आह्वान से होता है, जिसके बाद नित्रा, गैर कथात्मक नाच, नृत्य, कथा नृत्य और नाट्य होता है। नृत्य कर्नाटक संगीत पर किया जाता है, जहां गायक मृदंगम, वायलिन, बांसुरी, तंबूरा जैसे वाद्य यंत्रों के साथ होता है। बाकी आठ जो शास्त्रीय नृत्य है उसको हम 45 मिनट के वीडियो में बहुत अच्छी तरह से बताएं, आप लोग जाकर उसको वीडियो को देखिए, तब आपको समझ में आएगा कि प्रश्न कहाँ से आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल में बिशप पद या शब्द है जो कि किससे संबंधित है? तो जो बिशप शब्द है वो दोस्तों आपका चेस से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर चेस होगा। चेस के बोर्ड खेल में बिशप ऊँट एक पैदा होता है। प्रत्येक खिलाड़ी दो बिशप के साथ खेल की शुरुआत करता है। बिशप एक तिरछी रेखा के अनुदिश चलता है। यह उन प्यादों में से एक है जो खेल के प्रारंभिक चरणों में अहम भूमिका अदा करता है। बस, ठीक है, बस आपसे एक यही निवेदन है कि जब आप वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी करते चलिएगा, लाइक के साथ साथ कमेंट भी कर दीजिएगा। हम मानते हैं आपको कमेंट करना अच्छा नहीं लगता है, फिर भी कुछ इमोजी ही कमेंट कीजिए, लेकिन कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो को जो भी स्टडी ग्रुप में हो सकता है वहाँ पर शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपको भी आवाज़ से लग रहा होगा कि हमें सर्दी है। सर्दी के कारण क्या होता है, सर दर्द होता है, ठीक है, वीकनेस होता है, ये सभी आप लोग को मालूम है। ठीक है, उस परिस्थिति में हम आपको सभी शिफ्टों का वीडियो विथ PDF जो कि उपलब्ध करवा रहे हैं, तो आपका भी कर्तव्य बनता है कि आप भी कुछ ना कुछ कीजिए, ज़्यादा कुछ मत कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कर दीजिए और हो सके तो शेयर कर दीजिए, और कुछ नहीं करना है। ठीक है, बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, विशाल स्नानागार की खुदाई किस हड़प्पा स्थल से किया गया है? तो विशाल स्नानागार की बात करेंगे तो इसका जो खुदाई है आपका मोहनजोदारो हड़प्पा स्थल से किया गया है। मोहनजोदारो की बात करते हैं तो हड़प्पा सभ्यता का यह सबसे बड़ा स्थल है, जो कि कहाँ स्थित है? तो यह पाकिस्तान में सिंधु नदी पर स्थित सबसे विशाल हड़प्पा है। ठीक है, मोहनजोदारो से विशाल स्नानागार की खुदाई की गई है। विशाल स्नानागार हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी, जिसे सिंधु सभ्यता के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा विशाल अन्नागार आपसे पूछा जाएगा, ये आपका खुदाई किया गया है कहाँ पर? तो हड़प्पा में। ठीक है, इसका खुदाई राखालदास बनर्जी ने 1922 में, मैके ने उन्नीस सौ सत्ताईस में, व्हीलर ने आपका 1930 में किया था। इसके अलावा हड़प्पा की बात करते हैं तो पाकिस्तान में ये भी स्थित है, रावी नदी पर राजधानी शहर था। यहाँ से पंक्ति में लगातार छः अनाज के भंडार, काम करने वाले फर्श, मजदूरों के क्वार्टर आदि की खुदाई की गई है। राखीगढ़ी की बात करते हैं, राखीगढ़ी सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा भारतीय स्थल है, भारत में स्थित है, जो कि आपका हरियाणा में स्थित है। पाकिस्तान में स्थित आपका हड़प्पा है। धोलावीरा की बात करेंगे तो ये भारत में गुजरात के लूनी नदी पर स्थित है। यहाँ से एक अद्वितीय जल दोहन प्रणाली, इसकी जल निकासी प्रणाली, एक विशाल कुआं, एक स्नान, विशाल जल कुंड की खुदाई की गई थी। साथ में आपके नेक्स्ट नहीं, पहले के शिफ्टों में फर्स्ट सेकंड या थर्ड शिफ्ट में पूछा गया है लोथल के विषय में कि निम्न में से कौन सा हड़प्पा सभ्यता का गोदीवाड़ा था, यानी कि बंदरगाह था, जिसका राइट आंसर लोथल था। लोथल भोगवा नदी के किनारे है, ये भी स्थल आपका गुजरात में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा टूर्नामेंट भारत से संबंधित नहीं है? नहीं पूछा गया था, चार ऑप्शन दिए गए थे, Santosh trophy, U E F A championship, Durand trophy. ठीक है, ये चार नाम आपसे दिए गए थे। चार नामों में जो आपका यू ई एफ ए आपका चैंपियनशिप है वो आपका भारत से संबंधित नहीं है, बाकी तीनों भारत से संबंधित था। यू एफ ए यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप कम औपचारिक रूप से यूरोपीय चैंपियनशिप और अनौपचारिक रूप से यूरो यूरोपीय फुटबॉल संघों यूएफए द्वारा आयोजित प्राथमिक एसोसिएशन फुटबॉल टूर्नामेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपका, भारत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में न्याय का उद्देश्य कहाँ से लिया गया है? न्याय का उद्देश्य की बात करते हैं तो न्याय का उद्देश्य लिया गया है रूसी क्रांति से। रूसी क्रांति कहने का मतलब है रूस से लिया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर रूस होगा। रूसी क्रांति का ही, रूसी क्रांति में ही आपका न्याय का उद्देश्य जो कि आवाज़ उठा था। इसके अलावा मौलिक अधिकार अमेरिकी संविधान से लिया गया है, न्याय रूस से लिया गया है, अगर स्वतंत्रता पूछता है तो फ्रांस से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पर कुछ आपके संविधान से उधार ली गई विशेषता है, जैसे कि ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है, तो याद रखिए, ध्यानपूर्वक सुनिए। ब्रिटेन से संसदीय सरकार का अवधारणा, कानून का शासन, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, कैबिनेट प्रणाली, विशेषाधिकार रेट, संसदीय विशेषाधिकार, द्विसदनीयता, ये सभी आपका ब्रिटेन से लिया गया है। आयरलैंड से पूछे तो राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत डीपीएसपी जिसे हम लोग कहते हैं वो लिया गया है। राष्ट्रपति के चुनाव का जो विधि है वो लिया गया है। राष्ट्रपति राज्य राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा के लिए सदस्यों का जो नामांकन होता है बारह सदस्यों का, वो लिया गया है। संयुक्त राज्य अमेरिका से देखिए क्या क्या लिया गया है। राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है वो लिया गया है। अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का कार्य लिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय उच्च न्यायालय न्यायाधीशों के हटाने की जो प्रक्रिया है वो लिया गया है। मौलिक अधिकार लिया गया है। न्यायिक समीक्षा लिया गया है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता लिया गया है। संविधान की प्रस्तावना लिया गया है। लेकिन अगर आपसे प्रस्तावना का भाषा पूछेगा तो याद रखिएगा ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया से और भी चीज़ें ली गई है, जैसे समवर्ती सूची की अवधारणा, अनुच्छेद 108 तथा दोनों सदन की संयुक्त बैठक, व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता। कनाडा से देखिए क्या क्या लिया गया है, अवशिष्ट शक्तियाँ लिया गया है, संघवाद का केंद्र प्रसारक स्वरूप जहाँ केंद्र राज्यों से अधिक मजबूत होता है वो लिया गया है, केंद्र राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति करता है, ये अवधारणा कनाडा से। सर्वोच्च न्यायालय का सलाह क्षेत्राधिकार ये भी आपका कनाडा से लिया गया है। इसके अलावा फ्रांस से देखिए गणतंत्र की अवधारणा लिया गया है। जर्मनी से आपका आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकार निलंबित कर दिए जाते हैं, ये लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव, संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है वो आपका दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। इसके अलावा संविधान में संशोधन आपका तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद के तहत किया जाता है। यह फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, तो ये सभी को आप लोग याद कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के महान्यायाधीश से संबंधित कौन सा कथन गलत है, ये आपसे पूछा गया था। तो कथन में आपका दिया गया था भारत का महान्यायाधीश को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है, यही कथन आपका गलत दिया गया था। आपको बता दें कि भारत के महान्यायाधीश को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है, राष्ट्रपति नियुक्त करता है, ठीक है। अनुच्छेद जो छिहत्तर है भारत के महान्यायाधीश का पद का उपबंध करता है, यह देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। अनुच्छेद छिहत्तर कहता है कि भारत के लिए महान्यायाधीश राष्ट्रपति भारत के महान्यायाधीश पद के लिए किसी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त करता है जो उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त होने के योग्य हों। इसके अलावा महान्यायाधीश के पद की अवधि संविधान के द्वारा निर्धारित नहीं की गई है। इसके अलावा संविधान में उसे हटाने की प्रक्रिया आधार शामिल नहीं है। वह राष्ट्रपति के प्रसाद प्रदान करता है। इसका अर्थ है कि उसे राष्ट्रपति द्वारा किसी भी समय में हटाया जा सकता है। वह राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप कर भी अपना पद छोड़ सकता है। परंपरागत रूप से भारत में सरकार बदल जाने पर या अन्य किसी कारण से सरकार के अस्तित्व में न रहने पर महान्यायाधीश द्वारा त्यागपत्र देने की परंपरा है, क्योंकि उसकी सलाह पर उसे नियुक्त किया जाता है।
महान्यायवादी की प्राथमिक संविधान के द्वारा निर्धारित नहीं है, वो एक ऐसा वो ऐसा प्राथमिक प्राप्त करता है जैसा कि राष्ट्रपति निर्धारित कर सकता है। अगर राष्ट्रपति बोल दे कि भारत के महान्यायवादी को पाँच लाख रुपया पर मंथ मिलेगा तो पाँच लाख रुपया पर, पर, पर मंथ मिलेगा, या कहे पाँच रुपया पर मंथ मिलेगा तो पाँच रुपया ही पर मंथ मिलेगा, ठीक है, राष्ट्रपति जितना बोल दे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसमें प्रति एक हजार प्रति सौ बालिकाओं जीरो से छह वर्ष की संख्या पर बालकों की संख्या सर्वाधिक है? यानी कि बाल लिंगानुपात आपसे पूछा गया था, वो भी सर्वाधिक पूछा गया था, तो राइट आंसर आपका अरुणाचल प्रदेश होगा। लिंगानुपात को जीरो से छह वर्ष की आयु में आयु वर्ग में प्रत्येक एक हज़ार पुरुष पर महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसके अलावा बाल लिंगानुपात दो हज़ार एक में नौ सौ सत्ताईस था, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार नौ सौ उन्नीस है, यानी कि घट गया है। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा बाल लिंगानुपात है, नौ सौ बहत्तर प्रति हज़ार पुरुष है, एक हज़ार बच्चियों पर। हरियाणा में सबसे कम है, सबसे कम भी याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा पूछा गया है तो सबसे कम भी पूछा ही जाएगा। वहाँ का बाल लिंगानुपात आठ सौ चौंतीस है। साथ में आप केंद्र शासित प्रदेश का भी याद रखिएगा, सबसे अधिक है आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का, वहाँ का छः सौ नौ सौ अड़सठ प्रति हज़ार पुरुष है, एक हज़ार बच्चियों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, देश की पहली रेलगाड़ी कहाँ से कहाँ चलाई गई है? देश की पहली रेलगाड़ी के विषय में आपसे पूछा गया था, तो राइट आंसर होगा मुंबई से थाने के बीच चलाया गया था। कब चलाया गया था? अठारह सौ तिरपन में चलाया गया था। अठारह सौ तिरपन में कब चलाया गया था? सोलह अप्रैल को चलाया गया था। ठीक है, भारत में पहली यात्री रेलगाड़ी मुंबई के बोरी बंदर से थाने महाराष्ट्र के बीच चलाया गया था। ये चौदह बोगियों की रेलगाड़ी थी। इसे शाही भीम, सिंध और सुल्तान नाम के तीन इंजनों के द्वारा चलाया गया था। इसमें चार सौ यात्री सवार थे। चौंतीस किलोमीटर की यात्रा दूरी की थी। किसके शासनकाल में चलाया गया था? लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में, जिसका शासनकाल अठारह सौ अड़तीस सॉरी अठारह सौ अड़तालीस से लेकर अठारह सौ छप्पन तक का था। उसके अधीन ही पहली रेलगाड़ी लाइन बिछाई गई और पहली रेलगाड़ी लाइन चलाई गई। अगला है भारतीय खाद्य निगम यानी कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के वर्तमान में <coughs> अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अध्यक्ष अगर आपसे पूछेगा तो राइट आंसर था श्री डी वी प्रसाद। ठीक है, खाद्य निगम यानी कि एफ सी आई के वर्तमान में अध्यक्ष आपके डी वी प्रसाद जी हैं। स्थापना की बात करेंगे तो चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को आपका फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का स्थापना होता है। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया भारत का एक निगम है। भारत में खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने हेतु ये खाद्यान्नों का क्रय करके उन्हें गोदामों में भंडारित भंडारित करता है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया, पूर्ण स्वराज की मांग किस अधिवेशन में किया गया है? पूर्ण स्वराज की मांग की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर लाहौर अधिवेशन इसका राइट आंसर है। लाहौर जो अधिवेशन है आपका उन्नीस सौ उनतीस में उन्नीस दिसंबर के हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन था, उसमें ही पूर्ण स्वराज पारित किया गया था और अर्थात लाहौर अधिवेशन में कुल स्वतंत्रता प्रस्ताव पारित किया गया था। उसी अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। सार्वजनिक रूप से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को इसकी घोषणा भी की गई थी। नेहरू ने कांग्रेस के सदस्यों के साथ रवि के तट पर मार्च किया और उन्होंने पूर्ण स्वराज हासिल करने तक आराम न करने की शपथ ली। इक्कीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को तिरंगा झंडा फहराया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार ईद कौन से महीने में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा जू अल हजा, ठीक है। इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक ईद उल फितर का त्यौहार हर साल 10 सवाल की पहली तारीख को मनाया जाता है। भारत में ईद उल फितर तो 24 की बात करेंगे 10 अप्रैल को हुआ था, ठीक है। बाकी ऑप्शन में क्या दिया गया था आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो फोर्थ शिफ्ट का अभी तक इतना ही प्रश्न मिला है, बाकी और भी प्रश्न मिलेंगे उसको हम लोग PDF में दे देंगे, PDF में आपको दे देंगे। बाकी PDF टेलीग्राम पे मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर वहाँ से ज्वाइन हो जाइएगा। बाकी बाकी complete SSC exam PDF notes लेने के लिए, जो कि विभिन्न एग्जामों का आपको प्रश्नों को एकत्र करके उसमें एक्स्ट्रा फैक्ट डाला गया है, तो मात्र नाइन्टी नाइन रुपये में WhatsApp नंबर दिया गया है, किसी पर नंबर पर संपर्क कर लीजिए, आपको ये मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे भारत, वंदे भारत नहीं, वंदे मातरम।